इस वीडियो को लाइक करें, हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर, बैल आइकन ज़रूर पेस करें, हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए एलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल लीगलाइजेशन सर में आज के सेशन में हम डिसकस करने वाले हैं, बारती साक्ष अधिनियम से रिलेटर्ड एमसीक्यू के बारे में, इसके पहले हमने 9 पार्ट कवर कर लिये हैं, ठीक है, एविडेंस एक्ट के एमसीक्यू सिरीज में, और यह हमारा 10 पार्ट है, यदि आपने नहीं देखा इसके प क्या कहता है, लोग दस्ता वेज के लिए क्या दुतियक साक्ष दिया जा सकता है, जो प्पिलिक डॉक्विट सोते हैं, उसके लिए जो इत्र विश्वाची के मौकिक साक्ष, दस्ता बेज की प्रमारित प्रति, ये फोटोग्राफी, ये लिख्ष सुई-क्रतिय का दिया क्लिया जा सकता है और यदि आपको में लेक्चर से रिएट कोई डाउट है या फिए आपको कोई क्वेरी है लॉस्त रिएट तो आप इस इंश्टागा में एकाउंट में मैसेज कर सकते हैं जहां पर आपके सारे डाउट क्लियर किया जाएंगे है उसके बाद है हमारा सेकंड कुष्चन निम्न में में से कौन सा दस्तवेज लोग दस्तवेज नहीं है यहां पर ध्यान से कुश्चन को पढ़िएगा क्या कभी कभी इम पूछ देता है कि नहीं है और आप देख लेते हैं कि हाँ लोग दस्तवेज है तो यहां पर स्चे वारा ने जारी करने आधेशes जीलेती द्वारा फसल कारने की रिपोर्ट किसी वाद में प्रस्तुते दावा या प्रतिदावा तैहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर जो सही आंसर होगा डी अम्बर जो हमां यहाँ प्रशुकरो भीड़ी सब्दक्र portfolie कि यहां पे कौन से लोग दस्त बेज नहीं है ठीक है नहीं इसका की सही आंसर क्या होगा इसका साही आंसर होगा c नंबर प mercy नॉप्लिक्ण फॉर्डण को शालिशन नहीं है किसी पर्टिकुल्न वह परसन का होता है ठीक है फोर्थ question है, यारे आपको किसी पर question के answer पता है, तो please comment box सब comment करकर जरूर रताईएगा. प्रमानित प्रतियों के अशली होने की उपधारना का उपबंद, किस धारा में प्राप्धानित है? धारा 78, धारा 89, धारा 80 या धार 82 में, यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे इसका सही आंसर होगा पीनप, यानि धारा 89 में, प्रमाणित प्रतियों के असली होने के उपधारना का उपन, कहां पे बताएगा है, section 79 of evidence act में, उसके बाद है fifth question, तार संदेशों के ब सम्मंधि प्रापधान, साक्ष अधिनियम के किस धारा में बताये गया है, धारा 83 में, धारा 85, धारा 87 या धारा 88 या धारा 88 यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे इसका जो सही आंसर है, वो होगा D number, धारा 88 में क्या बताये गया है, कि तार संदेशों के बारे उपधारणा से सम्मंधित उसके बाद है six question कोई तीस वर्स पुराना दस्तवेर जो उचित अभिरक्षा से क्लस्तुत हुआ हो वह सम्यक निस्पादन तथ्यात्माग उपधारणा है खंड़नी वैधानी कुपधारणा है या अखंड़नी वैधानी कुपधारणा है या उप वर्स पुराना अगी दस्तवेर प्रस्तुत किया गया है उचित अभिरक्षा से निस्पादन के लिए ठीक है तो क्या होगा तो तथ्यात्माग उपधारणा है यहाँ पर सही अंसर होगा यह नंबर उसके बाद है seven question कोई दस्तवेर जो पुराना है उसका सही होना नियाल उपधारित करेगा कब करेगा जब है पांच वर्स पुराना हो documents यह 10 वर्स पुराना हो 20 वर्स पुराना हो यह 30 वर्स पुराना हो तो जब इसके पहले हमने देखा था वह 30 वर्स पुराना की बात की गई थी तो यहाँ पर इसका सही अंसर क्या होगा 30 वर्स पुराना हो य यहां पे इसका सही आंसर क्या होगा यहां पे इसका जो सही आंसर है वो होगा 30 वर्स उसके बाद है हमारा 9th question यह सूत्र कौन सा सूत्र कि लिखित दस्तबेजो को लिखित दोरा ही साबित किया जाना चाहिए एकिस धारा में दिया गया है, धारा 87, धारा 91, धारा 98 ये धारा 120, यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर होगा, बी नंबर, तो धारा 91 में, उसके बाद है, टेन्थ गॉस्चन, साक्ष अधिनियम की धारा 92 लागो होती है, यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा, अनंबर, दूई पर धारा 92 लागो होती है, उसके बाद है कि क्यामपल है 11th question में खाको का 1000 रुपियों या 1500 रुपियों में एक घोड़ा बेचने का लिखित करार करता है अब यहां पर क्या है amount fixed नहीं है या 1000 यह भी हो सकता है साख्ष आज्रियम के तहट साक्ष नहीं दिया सकता है नियाले की अनुमती से साक्ष के रुपियों पर था यह यह यहां पर इसका साक्ष नहीं दिया जा सकता है इसका सही अंसर क्या है बी नंबर इसका साख्ष नहीं दिया सकता है अब फीक सी नहीं है तो कैसे उसका कर सकते हैं ठीक है उसके बाद है टेल्थ कुश्चन दस्ता बेजों को अवैद कर देने वाले तत्यों का मौखिक साख्ष ग्राय है असाथ कोई दस्ता बेज है और उसक को अवैद कर देने के लिए इसको जो मौुकिक साक्ष है वो क्राई है कहां पर धाराव 92 के परन्तु kalian यह videos दो थारव 32 तीन क्या दर दा हुआ किसा सही आंसर क्या होगा यहां पर जो जो सहीran सरे है Dakarap पानवा के परंतु एक क्या धिन क्या है सकता है उसका मौकिक साथ ग्राय है उसके बाद है 13th question और last question इसका निम्ड में से कौन सा दस्तवेज लोग दस्तवेज है सास की निकायों के दस्तवेज अधिकर्णों की दस्तवेज प्रवता संबन प्राधिकारी के दस्तवेज यह सभी यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा यहाँ पर इसका सही आंसर है वह होगा डी नंबर यह सभी क्या है प्राइबेट दस्ताबैज से लोग दस्ताबैज तो आपको यह अच्छा लगाव लेक्सर तो लाइक करें अपने दोस्तों के साथ और यदि आप नए है तो सब्सक्राइब करके पेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो को निटिफिकेशन आपको मिलती रहे तेंक यू सो मुछ फो वाचिंग लिग लाजिए संसर्व